Hello everyone, welcome all you to proper IAS PCS channel. Proper IAS PCS channel में आप सभी का स्वागत है। आज है डेट दो दो सितंबर 2023 एंड करंट इशू एनालिसिस में आप सभी का स्वागत है। चलिए फर्स्ट आर्टिकल की तरफ हम बढ़ते हैं। यहाँ पे बात की गई है कि जो इंडिया की जो जीडीपी है वो 7.8% से यहाँ पे इंक्रीज देखने को मिलेगी आपको। 7.8% का यहाँ पे ग्रो देखने को मिलेगा इंडिया की इकोनॉमी के अंदर आपको। ये बहुत अच्छी बात है हम सभी के लिए, क्योंकि अब इंडिया की जो इकोनॉमी है वो धीरे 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 इंक्रीज़ करती जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें बताई गई है, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम जीडीपी के बारे में डिस्कस करेंगे, फिर ये देखेंगे किस तरीके से अलग-अलग सेक्टर में जो जीवीए है, ग्रॉस वैल्यू एडिशन है, वो इंक्रीज़ हुआ है। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो ग्रॉस वैल्यू एडिशन है वो फोर्थ क्वार्टर, जो लास्ट के जो लास्ट फोर क्वार्टर थे ना, उसमें लास्ट फोर क्वार्टर के कंपैरिजन में जो ये इस ये इस वाला जो क्वार्टर है, अप्रैल से लेकर जून तक का जो क्वार्टर था, उसमें जो इंडिया की जो GVA ग्रॉस वैल्यू एडिशन है उसका जो इंक्रीज हुआ है सेवन एट परसेंट देखने को मिला है हमें। अब जीवीए क्या होता है, जीडीपी क्या होता है, थोड़ा सा मैं आपको इंट्रोडक्टरी लेक्चर बता देता हूँ कि यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा होता क्या है। अगर आपको डिटेल में वीडियो देखनी है तो हमारी जो प्लेलिस्ट है इकोनॉमी की, वहाँ पे चीज़ों को आप देख सकते हैं। देखिए जीडीपी क्या होता है, जीडीपी होता है कि इंडिया के अंदर, इंडिया के टेरिटरी के अंदर एक साल के अंदर जो प्रोडक्शन हो रहा है, जो गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है, गुड्स एंड सर्विसेज का जो प्रोडक्शन हो रहा है उसकी जो मॉनेटरी वैल्यू क्या है उसको ही हम क्या कहते हैं, जीडीपी कहते हैं, that is gross domestic production. इतनी चीज़ आप समझ गए। इसके अलावा जो जीवीए है, ग्रॉस वैल्यू एडिशन, इसका मतलब क्या होता है, देखिए जितना डिफरेंट जो सेक्टर्स हैं इकोनॉमी के, जो डिफरेंट सेक्टर, जैसे प्राइमरी सेक्टर हो गया, सेकेंडरी सेक्टर हो गया और टर्सरी सेक्टर हो गया, इन डिफरेंट डिफरेंट जो सेक्टर ऑफ इकोनॉमी है इनमें कितना वैल्यू एडिशन हो रहा है, इनमें कितना वैल्यू एडिशन हो रहा है, यहाँ कितना वैल्यू एडिशन हो रहा है, टर्सरी में कितना वैल्यू एडिशन हो रहा है, और सबको जोड़ देते हैं तो फिर हम जीडीपी पे आ जाते हैं। तो इसको ही टोटल ग्रॉस वैल्यू एडिशन कहते हैं और फिर यहाँ से जीडीपी हम निकालते हैं। तो इस तरीके से आपने समझ लिया होगा कि ग्रॉस वैल्यू एडिशन क्या हुआ है। ठीक है, और अगर ग्रॉस वैल्यू एडिशन इंक्रीज होता रहेगा तो हमारी जो जीडीपी है वो भी इंक्रीज होती हुई हमको नजर आएगी। अगर हम बात करें डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर की, अगर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो वहाँ पे ग्रॉस वैल्यू जो एडिशन हुआ है वो 4.7% का इंक्रीज इसमें देखने को हमें मिला है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब देखिए हमेशा ही हमेशा से कहते हैं कि जो इंडिया का जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो उतना अच्छा नहीं है, इसको इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है। अगर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इंक्रीज होगा तो इंडिया के अंदर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा। तो अब आपको देखने को मिल रहेगा कि जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है वो धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है due to the government policy and other industries are also doing well. तो इस वजह से आपको वहाँ पे चीज़ें अच्छी नज़र आती हुई दिखेंगी। इसके अलावा जो प्राइमरी सेक्टर में जैसे एग्रीकल्चर हो गया, फॉरेस्ट्री हो गया, फिशिंग हो गया, इसमें भी जो ग्रॉस वैल्यू एडिशन है वहाँ पे इंक्रीज देखने को मिल रहा है, आपको 3.5% का इंक्रीज देखने को मिल रहा है। वहीं सर्विस सेक्टर की बात करें तो हमेशा से सर्विस सेक्टर इंडिया का अच्छा रहा है, वहाँ पे शार्पेस्ट सर्ज देखने को हमें मिला है। अब ये पर्टिकुलरली जो डाटा है ये डेटा रिलीज़ किया जाता है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा, जो कि अंदर आता है, किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, ministry of statistics and planning implementation के अंदर।
बट वहीं पे कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारी जीडीपी है, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्शन है, उस चीज़ के लिए ख़तरा बनाया हुआ है हमारी जीडीपी के लिए, जैसे कि वीक मानसून। वीक मानसून से क्या होगा कि इंडिया के अंदर जो फार्मर है उनका जो प्रोडक्शन लेवल होगा वो अच्छे से हो नहीं पाएगा। अगर सप्लाई शॉक हो गया, यानी कि अगर सप्लाई अच्छे से नहीं मिल पाएगी लोगों को, तो डिमांड क्या होगी, अगर डिमांड ज़्यादा होगी सप्लाई कम होगी तो वो क्या होगा, ऑटोमेटिकली जो हमें हाई इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा। वहीं अगर हाई इन्फ्लेशन देखने को मिलेगा तो जबरन हमारी जो जो गवर्नमेंट है वहाँ पे उनको सब्सिडीज़ देनी पड़ेगी, तो जो फिजिकल बर्डन आ जाएगा गवर्नमेंट के अंदर, तो उन वो क्या करेगी, बोरोइंग ज़्यादा करेगी। अगर बोरोइंग ज़्यादा करेगी तो हमारा फिजिकल डेफिसिट ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा। अगर फिजिकल डेफिसिट हमारा इंक्रीज हो जाएगा तो हमारा जो इंटरेस्ट पेमेंट है वो इंक्रीज हो जाएगा। तो ये चीज़ आप सभी को समझ में आ गई होगी। बाकी ग्लोबल हेडविंड्स, ग्लोबल हेडविंड्स का मतलब जैसे रसिया यूक्रेन वार की वजह से जो सप्लाई चेन डिसरप्शन हो रहा है, चाइना और यूएसए का ट्रेड वॉर चल रहा है और बहुत सारी ऐसी इरेगुलरिटीज़ हो रही हैं ग्लोबली, तो उस वजह से भी जो इंडिया की जो जीडीपी है, एक्सपोर्ट है, उस पर थोड़ा सा यहाँ पे असर देखने को मिलेगा। इसके अलावा ग्लोबली अगर हम बात करें, क्रूड ऑयल की बात करें और अदर सेक्टर्स की बात करें, तो उस वजह से इंडिया की जो जीडीपी है उस पर थोड़ा सा शॉक लग सकता है। But India is very resilient about its economy. तो जो इंडिया के जो मैक्रो इकोनॉमिक्स जो इंडिकेटर्स हैं वो बहुत अच्छे हैं, इस वजह से हमेशा इंडिया की जो जीडीपी रहती है वो अच्छी ग्रोथ की रहती है, ठीक है। तो seven point eight percent is good. और अब यहाँ पे थोड़ा देखने वाली बात यह है कि जो आरबीआई है और जो अदर जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने जो इंडिया की जो ग्रोथ थी उसको एट परसेंट से ऊपर प्रोजेक्ट किया था, बट अभी हमारे पास seven eight seven point eight percent देखने को मिल रही है। बट आने वाले टाइम में ज़रूर इंडिया एट परसेंट से ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगा इंडिया के अंदर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, अगर इंडिया की ग्रोथ इस तरीके से जा रही है तो हमारा जो सपना है फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने का वो जल्द पूरा होने की कगार पे होगा, अगर इस तरीके से अपनी जो इकोनॉमी है वो धीरे धीरे आगे बढ़ती जाएगी। नाउ यहाँ पे अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं, जो Core Sector की बात यहाँ पे करें। Core Sector क्या होता है अभी मैं इसके बारे में बताऊंगा आपको। देखिए जो Core Sector है, हमारे जो Core Sector है जुलाई में वो आठ परसेंट से इंक्रीज हुआ है, ठीक है। दो जो ये आठ परसेंट का जो इंक्रीज है ये कम है जून के लेवल से, जून के लेवल से ये थोड़ा सा हमें कम देखने को मिल रहा है, बट आठ परसेंट इज आल्सो गुड, ठीक है। सबसे बढ़िया बात यह है कि अगर हम मई दो हज़ार बाईस से बात करें, मई दो हज़ार बाईस से बात करें तो ऑल सेक्टर ऑफ द जो Core Sector हैं, ऑल एट Core Sectors में हमें year on year wise growth देखने को मिली है उनके आउटपुट में, तो ये बहुत अच्छी बात यहाँ पे देखने को मिलेगी। अब कोर इंडस्ट्रीज़ क्या होती हैं उसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। देखिए कोर इंडस्ट्रीज़ क्या है, कोर इंडस्ट्रीज़ के अंदर आती हैं जैसे रिफाइनिंग प्रोडक्ट हो गए, इलेक्ट्रिसिटी हो गई, स्टील हो गए, मतलब मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स में जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं उसमें जो इम्पोर्टेंट जो इंडस्ट्री है उनको हम Core Sectors कह रहे हैं। जैसे रिफाइनिंग प्रोडक्ट्स हो गए, electricity, steel, coal, crude oil, natural gas, cement and fertiliser हो गया। अब यहाँ पे देखने वाली बात यह है ना कि जो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स हैं, देखिए यहाँ पे जो ये एट Core Sectors दे रखे हैं, इनका जो वेटेज है इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग ऑर्डर में दिया हुआ है, ठीक है। मतलब फर्टिलाइज़र सबसे कम, फिर सीमेंट, उसके बाद फिर नेचुरल गैस, फिर क्रूड ऑयल, फिर कोल, फिर स्टील, फिर इलेक्ट्रिसिटी, और सबसे ज़्यादा जो वेटेज है किसका है, रिफाइनरी प्रोडक्ट्स का है। इस तरीके से आप देखोगे, ठीक है। अब यहाँ पे है इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। देखिए इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन क्या होता है, अभी उसके बारे में बात करेंगे। बट जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उसमें जो कोर इंडस Core Sectors है उसका जो वेटेज है वो 40.27% है, मतलब बहुत ज़्यादा वेटेज है industrial, index of industrial production में। तो इंडस्ट्रीज से रिलेटेड है ये इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, और इस Core Sectors का इसमें कितना वेटेज है 40.2%। इस चीज़ को आप याद रखिएगा। नाउ यहाँ पे आप बात करते हैं index, index of industrial production का। देखिए जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल जो प्रोडक्शन है ये मेजर करता है कि जो जो प्रोडक्शन है इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स का वो किस तरीके से गिवन पीरियड में चेंज हुआ है, उसका जो वॉल्यूम है वो कितना चेंज हुआ, ये बताता है, ये बताता है, ठीक है। अब समझे, दोबारा समझाता हूँ कि जो प्रोडक्शन है इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स का किसी गिवन पीरियड में वो कितना चेंज हुआ है उसके वॉल्यूम में, ये मेजर करता है industrial index of industrial production, ठीक है। इसके अलावा इससे पब्लिश किया जाता है एनएसओ के द्वारा, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, जो कि ministry of statistics and planning implementation के अंदर है, ठीक है। इसके अलावा जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है इसमें ब्रॉडली तीन कंपोनेंट है, ठीक है। मेनली है माइनिंग हो गया, मैन्युफैक्चरिंग हो गया एंड इलेक्ट्रिसिटी हो गया, ये याद रखिएगा, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसके अलावा जो इसका बेस ईयर है आईआईपी का वो है दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार ग्यारह बारह, ठीक है। सिग्निफिकेंस क्या है, देखिए जो ये particular index, index of industrial production का जो डेटा होता है ये यूज किया जाता है बहुत सारी गवर्नमेंट एजेंसी के द्वारा, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस हो गया, आरबीआई हो गया, ठीक है, कॉर्पोरेट मिनिस्ट्री के द्वारा। तो इस तरीके से इसका जो आईआईपी का जो ये आईआईपी का जो डेटा है यूज किया जाता है किसके द्वारा, अलग-अलग गवर्नमेंट एजेंसीज के द्वारा। तो इस तरीके से हमने Core Sector और आईआईपी को समझ लिया है। अब आगे बढ़ते हैं, बात यहाँ पे की गई है Raman Magsaysay Award की। अभी क्या हुआ है कि जो आसाम में जो ऑन्कोलॉजिस्ट है, ऑन्कोलॉजिस्ट उन्हें बोलते हैं जो कैंसर के जो पीड़ित होते हैं उनको डायग्नोस करते हैं और उनको उनका उपचार करते हैं। तो असम बेस्ड जो ऑन्कोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम रवि कानन है, उनको 2023 का Raman Magsaysay Award प्रदान किया गया है, यानी कि उनका नाम Raman Magsaysay Award के लिए गया है और इनको अब मिलेगा, ठीक है। अब रवि कानन तो हमें पता चल गया कि इनको अब Raman Magsaysay Award मिलेगा 2023 के बारे में, 23 का। अब Raman Magsaysay Award क्या है इसके बारे में समझते हैं। देखिए Raman Magsaysay Award उन्नीस सौ सत्तावन में इस्टेब्लिश किया गया था, इसे एशिया का नोबेल प्राइज़ भी कहा जाता है। देखिए जो Raman Magsaysay Award है ये किसके नाम पे रखा गया है, जो फिलीपींस के तीसरे प्रेसिडेंट थे जिनका नाम था Raman Magsaysay, उनके नाम पे रखा गया है, ठीक है। इनकी बहुत अच्छी वेलफेयर पॉलिसीज़ थी, इस वजह से इनका, इनके नाम पे ये Raman Magsaysay Award दिया जाता है। फिलीपींस के द्वारा ही ये अवार्ड दिया जाता है। और इसके अलावा जो Raman Magsaysay Award है वो इंडिविजुअल या इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशन को दिया जा सकता है एशिया के अंदर, किसके, किसके लिए, सोशल कंट्रीब्यूशन के लिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपने जान ली।
नाउ आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बात करते हैं Railway Board. अब रेलवे, अभी देखिए जो Railway Board की जो न्यू चेयरमैन बनाई गई हैं उनका नाम है जया वर्मा जी। अब जया वर्मा पहली लेडी हैं जो Railway Board की चेयरमैन बनेंगी और ये मतलब बहुत, बहुत सालों बाद, बहुत सालों बाद मतलब जब से ये Railway Board इस्टेब्लिश हुआ तब से पहली महिला है ये, मतलब फर्स्ट वुमेन बन गई है ये, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से वुमेन का जो रिप्रेजेंटेशन है बहुत ज़्यादा कम है। बहुत सारी जो बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ उनका जो रिप्रेजेंटेशन है वो कम है, बट धीरे-धीरे ये इंक्रीज़ हो रहा है जो वुमेन एम्पावरमेंट के लिए अच्छा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब Railway Board के बारे में हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए जो ये Railway Board है इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था 1905 में, इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था 1905 में। ये एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है, ये चीफ एडमिनिस्ट्रेशन बॉडी है जो असिस्ट करती है मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे को, ठीक है। अब इसमें ही बात करते हैं कि इसके चेयरमैन और इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं। देखिए अब मैं यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे सेवन मेंबर लिखे हैं, ये गलत है, ये सेवन मेंबर नहीं है, ये सेवन मेंबर नहीं है। पहले इसमें सेवन मेंबर होते थे, अब इसमें सिर्फ पाँच मेंबर होते हैं। अब इसमें सिर्फ क्या होते हैं, पाँच मेंबर होते हैं। दो पर्टिकुलरली Railway Board से, जो रेलवे से रिलेटेड दो कमेटीज़ बनाई गई थी। एक राकेश मोहन कमेटी थी, राकेश मोहन कमेटी जो 2001 में थी, ठीक है। और फिर उसके बाद 2015 में बनाई गई विवेक दो, विवेक देवरॉय कमेटी बनाई गई, ठीक है, विवेक देवरॉय कमेटी बनाई गई। अब इस विवेक देवरॉय कमेटी ने कुछ रिकमेंडेशन दी थी about the restructuring of the railway board. फिर उसके बाद क्या किया गया था कि सेवन मेंबर से घटा के पाँच मेंबर रख लिए गए थे इस Railway Board में। तो एक तो चेयरपर्सन होंगे, चेयरमैन होंगे और चार अदर मेंबर होंगे जो डिफरेंट डिफरेंट फील्ड से होंगे, जैसे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स होंगे, जैसे ट्रैफिक डिपार्टमेंट से, सिविल डिपार्टमेंट से, mechanical, electrical, signal and telecom department से होंगे इस पर्टिकुलर Railway Board के अंदर। तो आप जया वर्मा नाम, जया वर्मा जी का नाम आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। अब अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। अगेन यहाँ पे मिलिट्री कू की बात की गई है अफ्रीका में, जैसे कि हमने कल भी बात करी गई है। अगेन इन अब गैबन में दोबारा, गैबन में भी अब को होने की कोशिश हो रही है। तो आप इस तरीके से यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे एक क्रोनोलॉजी दी रखी है कि किस तरीके से जो डिफरेंट डिफरेंट साहिल रीजन की जो कंट्री है, जिन पे पहले फ्रेंच, देखिए इन रीजन पे पहले फ्रेंच का क्या था, कंट्रोल था, कॉलोनाइज़ की गई थी फ्रेंच के द्वारा। इन सारी जो फ्रेंच कंट्रीज़ कॉलोनाइज जो कंट्रीज़ हैं जो पहले की गई थी फ्रेंच के द्वारा, इनमें अब धीरे धीरे सब जगह यहाँ पे कू देखने को मिला, यानी कि मिलिट्री रूल देखने को मिल रहा है। जैसे कि यहाँ पे माली की बात की गई है, चैड की बात की गई है, गु, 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 गुनिया की अब बात की गई है, बुर्किना फासो, नाइजर अभी हाल में देखने को मिला था और अब देखने को मिल रहा है गैबन की बात। अब यहाँ पे आपकी लोकेशन जाना इंपॉर्टेंट है। ये है गुनिया, ठीक है, ये है बुर्किना फासो, ये है यहाँ पे माली, ये है नाइजर, ये है चैड और इधर है सूडान, ठीक है। तो यहाँ पे बड़े मैप में देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे ये मुर्तानिया कंट्री है, यहाँ पे है ये माली कंट्री, ये है बुर्किना फासो, ये है गुनिया, ये है यहाँ पे आपको नाइजर देखने को मिलेगा, ये है चैड और यहाँ पे आपको सूडान देखने को मिलेगा। यहाँ लीबिया के बारे में हमने बात करी थी जब हमने इसराइल का इशू देखा था लीबिया के साथ, तो मेडिटेरियन रीजन के लिए ये एक्सिस है लीबिया का देखने को मिलेगा आपको। यहाँ पे गैबन कंट्री है और गैबन यहाँ पे अटलांटिक ओशन पे एक्सिस देखने को मिलेगा। ये है इक्वेटर और इक्वेटर इक्वेटर गुजरती है गैबन कंट्री से, that is very very important. और वहीं अगर प्राइम मेरिडियन की बात करें जो जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है, वहाँ पे देखेंगे ये माली कंट्री, माली कंट्री से ये ये लॉन्गिट्यूड गुजरता है। वहीं अगर बात करें तो हमने जिम्बाब्वे की बात करी थी परसों ही, हमने जिम्बाब्वे की बात करी थी, तो यहाँ पे जिम्बाब्वे है, इसका पुराना नाम रोडेशिया है, ये मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इस तरीके से आपको मैपिंग करनी है जब भी आपके पास कोई भी मैपिंग रिलेटेड न्यूज़ आती है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं यहाँ पे Sree narayana guru के बारे में। देखिए जो Sree narayana guru है, इसको अब इनको अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने ट्रिब्यूट दिया है इनकी जयंती पे। इनके बारे में पढ़ना इंपॉर्टेंट है क्योंकि हिस्ट्री से रिलेटेड है तो इंपॉर्टेंट है इनके बारे में पढ़ना। एक हिंदू संत थे, सोशल रिफॉर्मर थे केरला से। इन्होंने एक आइडिया को कंट्रीब्यूट करा था जिसमें उन्होंने बोला था एक कास्ट होनी चाहिए, एक रिलीजन होना चाहिए और एक ही गॉड होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने एक सोसाइटी बनाई थी जिसका नाम था श्री नारायण धर्मा परिपालना योगम, ठीक है। इसका मेनली जो काम था, जो इजहावा कम्युनिटी थी उसका एजुकेशन और उसका अपलिफ्टमेंट करना, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने एक अरिवीपुरम मूवमेंट चलाया था जिसमें इन्होंने एक मूवमेंट चलाया था जिसमें इक्वल राइट दिया जाना चाहिए था सभी को, सो डेट उनकी टेम्पल एंट्री हो सके। इसके अलावा इन्होंने सपोर्ट दिखाया था वैकोम सत्याग्रह जो कि रिलेटेड था टेम्पल एंट्री के एंट्री से रिलेटेड था, और ये जो वैकोम सत्याग्रह हुआ था 1924-25 में हुआ था। इसके अलावा इनके कुछ वर्क्स हैं जैसे देवा दसम, अनुकंपा दसम, ठीक है। तो ये दो वर्क हैं इनके, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इनकी वैल्यूज़ क्या थी, equality, non violence, compassion, integrity, courage, इन सारी वैल्यूज़ को ये अपने पास रखते थे, ठीक है, और इन्हीं को ही इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते थे। नाउ यहाँ पे बात करी गई अगला आर्टिकल की। यहाँ पे बोला गया है कि यूनाइटेड नेशन बायोडाइवर्सिटी के द्वारा लोगों से बोला गया है कि आप फौना वर्ड को यूज़ कीजिए, इसके साथ साथ फ्लोरा एंड फोना, जैसे आप फ्लोरा एंड फोना यूज़ करते हैं ना, जैसे फ्लोरा फूलो मतलब ये प्लांट्स के लिए और फोना एनिमल्स के लिए आप यूज़ करते हैं, उसी प्रकार से आपको फोना वर्ड यूज़ करना है फंगी के लिए, ठीक है। इस तरीके से यूनाइटेड नेशन बायोडाइवर्सिटी ने बोला है, लोगों को एक निवेदन करा है। अब देखिए अगर हम five kingdom of classification of biology करें ना, किंगडम क्लासिफिकेशन करें, तो वहाँ पे हमें देखने को मिलेगा Animalia, Plantae, Protista and Monera, चार तो ये हो गए और पांचवा यहाँ पे हमें फंग, फंगी भी देखने को मिलेगा। बहुत सारे लोग इसे फंगी बोलते हैं, कोई फंगाई बोलते हैं, तो आप कुछ भी बोल सकते हैं अकॉर्डिंग टू your pronunciation. अब कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं फंगी की। देखिए इसका जो सेल टाइप है इसका सेल टाइप आपको यूकैरियोटिक देखने को मिलेगा। देखिए बेसिकली दो तरीके की जो सेल टाइप होती है, एक होती है प्रोकैरियोटिक और दूसरी होती है यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक मतलब प्रिमिटिव टाइप की, जहाँ पे जो सेल है, जो सेल का न्यूक्लियस है वो अच्छे से डेवलप नहीं हुआ है, ठीक है। वहीं जो हम बात करते हैं यूकैरियोटिक की, तो वहाँ पे जो जो सेल का जो न्यूक्लियस होता है वो वेल डेवलप हो चुका होता है। वहीं अगर हम सेल वॉल की बात करें, अगर सेल वॉल की बात करें Funga की, तो उसमें चिटिन होता है, ठीक है। तो चिटिन क्या होता है, चिटिन एक प्रकार का फाइब्रस ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे अगर यहाँ पे ये बनाने की कोशिश करूँ, सेल को बनाने की कोशिश करूँ, तो जो सबसे बाहर होती है वो सेल मेम्ब्रेन होती है, और सेल मेम्ब्रेन के बाहर भी क्या होती है, एक कवर होता है जिसे हम सेल वॉल कहते हैं। अगर प्लांट में हम सेल वॉल की बात करें तो प्लांट में सेल वॉल होती है जो कि सेलुलोज से बनी हुई होती है, जो कि किससे बनी हुई थी, सेलुलोज से बनी हुई थी। अगर एनिमल की बात करें तो एनिमल में सेल वॉल आपको देखने को नहीं मिलेगा, आपको एनिमल में सेल वॉल देखने को नहीं मिलेगा। प्लांट में सेलुलोज होती है और ये सेलुलोज बहुत हार्ड होता है, और ये हार्ड इसलिए होता है तो जो कि विंड वगैरह और बहुत सारे जो क्लाइमेटिक इफेक्ट है उनसे बचने के लिए प्लांट, प्लांट के पास ये सेल वॉल होती है, ठीक है। तो यहाँ पे फंगी के पास भी सेल वॉल है, आपको देखने को मिल गई होगी। इसके अलावा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, मैंने बताया ना न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या होती है। देखिए जैसे ये न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियस के चारों तरफ जो ये चीज़ है इसको बोलते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जिस, जिस भी सेल में होती है उसे हम यूकैरियोटिक बोलते हैं और वो वेल डिफाइंड होती हैं, इसलिए वहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है। इसके अलावा इसका बॉडी का ऑर्गेनिज्म कैसे है, ये मल्टी सेलुलर है, यहाँ पे देखेंगे आप मल्टी सेलुलर है, इसमें लूज टिश्यू होते हैं। इसके अलावा जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, देखिए मोड ऑफ न्यूट्रिशन दो तरीके का होता है, एक तो हो गया ऑटोट्रॉप और दूसरा हो गया हेट्रोट्रॉप। ऑटोट्रॉप में जैसे प्लांट हो गया जो खुद खाना बनाते हैं, और हेट्रोट्रॉप्स कौन से होते हैं, हेट्रोट्रॉप्स में भी कई कैटेगरी क्लासिफिकेशन है। तो हेट्रोट्रॉप्स में जैसे सेप्रोफाइट्स हो गया, पैरासाइट हो गया, तो सेप्रोफाइट्स वो होते हैं जो डेड डिके जो एनिमल्स होते हैं उनको खाते हैं, ठीक है, डेड डिके एनिमल्स को खाते हैं। और पैरासाइट्स वो होते हैं जो दूसरे प्लांट पे लिपट के उन पे आधारित रहते हैं, जैसे अमरबेल का नाम सुना होगा आपने, ठीक है। तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन इसका सेप्रोफाइट एंड पैरासाइट दोनों ही है। तो I hope इतनी सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। नाउ यहीं पे हम एंड करते हैं आज के करंट इशू एनालिसिस को। I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। नाउ अब आप यहाँ तक पहुँच ही गई हो तो इसका मतलब आपको हमारी वीडियो बहुत अच्छी लगी है, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, साथ साथ में सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा हमारे चैनल को, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है डेली बेसिस पे करंट इशू एनालिसिस लाने के लिए। और साथ साथ में हम बहुत ज़्यादा रिसर्च करके यहाँ पे चीज़ों को लेके आते हैं, चीज़ों को बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, फिर चीज़ों को आपके सामने लेके आते हैं, सो डेट की सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो, जो कि जो भी एग्जाम पर्सपेक्टिव व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो अभी के लिए इतना रखते हैं। जय हिंद दोस्तों।